दोस्तों, Sushant Singh rajput ने सुसाइड क्यों किया, ये वो सवाल है जिसका जवाब सुशांत की मौत के बाद हर कोई जानना चाहता था और अब उनके पिता ने खुलकर बात की है। उन्होंने रिया के खिलाफ एक FIR दर्ज की है। क्या है इस FIR में जिसमें भूत प्रेत का भी जिक्र है, मुंबई पुलिस पर भी कड़े सवाल हैं और कई सारे बातें हैं जो आपको जानना चाहिए, जो आपको हर चीज बताएंगी कि सुशांत के साथ आखिर चल क्या रहा था।
सेवा में थाना प्रभारी राजीव नगर पटना बिहार। विषय आरोपिया Rhea Chakraborty व उसके परिजन इंद्रजीत चक्रवर्ती, संध्या चक्रवर्ती, शोभिक चक्रवर्ती, सैम्याल मिरांडा, श्रुति मोदी व अन्य के विरुद्ध धोखाधड़ी, बेईमानी, बंधक बनाकर रखने एवं आत्महत्या के लिए मजबूर करने पर मुकदमा दर्ज करने हेतु प्रार्थना पत्र। श्रीमान जी, निवेदन है कि प्रार्थी कृष्ण किशोर सिंह निवासी Usha Singh house, road number 6, Rajiv Nagar, Patna, Bihar का रहने वाला हूं। मैं एक वृद्ध व्यक्ति हूं। मेरी उम्र करीब 74 साल हो चुकी है। मेरी 4 बेटियां हैं और एक बेटा था। मेरी पत्नी का साल 2002 में स्वर्गवास हो चुका है। मेरे बेटे Sushant Singh का उसकी मां से काफी लगाव था। मेरा बेटा बहुत ज्यादा भावनात्मक था और ये मुझे मेरी पत्नी के स्वर्गवास के समय महसूस। मेरा पुत्र स्वर्गीय श्री Sushant Singh rajput फिल्मी जगत के जाने माने सितारे रहे हैं। उसने काय पोछे, व्योमकेश बख्शी, एम एस धोनी, केदारनाथ, छिछोरे जैसी सुपरहिट फिल्में की हैं और भारतीय सिनेमा जगत के बहुत से पुरस्कार अपने अभिनय के बल पर प्राप्त किए हैं। मेरा बेटा सुशांत मई 2019 तक अभिनय जगत में बुलंदियों पर था। इसी दौरान Rhea Chakraborty नाम की एक लड़की अपने परिजन व अन्य के साथ एक सोची समझी साजिश के तहत मेरे बेटे Sushant Singh से जान पहचान बढ़ाने लग गई, जिससे वो Sushant Singh के अच्छे संपर्कों का फायदा उठाकर अपने आप को अभिनय जगत में स्थापित कर पाए। वह Sushant Singh के करोड़ों रुपयों पर अपना हाथ साफ कर सके। इसी षड्यंत्र के चलते रिया व उसके परिजन इंद्रजीत चक्रवर्ती, संध्या चक्रवर्ती, शोभित चक्रवर्ती ने मेरे बेटे से काफी नजदीकियां बढ़ा ली और ये सभी मेरे बेटे के हर मामले पर हस्तक्षेप करने लगे। इसके उपरांत मेरा बेटा जहां रह रहा था वो घर ये कहकर छुड़वा दिया कि इस घर में भूत प्रेत है और उसका प्रभाव मेरे बेटे के दिमाग पर हो गया है और वहां से मेरे बेटे को मुंबई एयरपोर्ट के नजदीक एक रिजॉर्ट में ले जाकर ठहरा दिया गया, जहां पर रिया और उसका सारा परिवार व मेरा बेटा रहे। और लगातार मेरे बेटे को इन सभी ने बार-बार कहा कि तुम बहकी बहकी बातें करते हो, तुम्हारे दिमाग पर कोई प्रभाव अथवा दिक्कत है, तुम्हें अच्छे इलाज की जरूरत है, इसीलिए किसी अच्छे डॉक्टर से तुम्हारा इलाज शुरू करवाते हैं।
जब हमें ये पता चला तो मेरी बेटी Sushant Singh से मिली और उसे मुंबई से वापस लाने की कोशिश की, लेकिन रिया व उसके परिजनों ने Sushant Singh को मुंबई में ही रहने के लिए एवं वहीं पर इलाज कराने का दबाव बनाया और Sushant Singh को वापस नहीं आने दिया, जिस पर मेरी बेटी वहां से वापस आ गई। इसके बाद रिया मेरे बेटे Sushant Singh को इलाज के बहाने से अपने घर मुंबई में ही ले गई और उसको वहां पर ओवरडोज दवाइयां दी गईं। उस टाइम रिया ने सबको बतलाया कि सुशांत को डेंगू हो गया है, उसका इलाज चल रहा है, जबकि सुशांत को कभी भी डेंगू नहीं हुआ था। इसी दौरान रिया व उसके परिजनों ने सुशांत की सब चीजों पर अपना कब्जा ले लिया। परिवार से Sushant Singh की बातें बहुत कम हो गईं। सुशांत का फोन रिया व इसके परिजन अपने पास रखते थे। रिया जो फिल्मों के ऑफर सुशांत को आ रहे थे उसमें यह शर्त रखती थी कि अगर मुझे फिल्म में सुशांत के साथ मुख्य हीरोइन के तौर पर लोगे तो ही सुशांत फिल्म करेगा। सुशांत के सारे विश्वास पात्र कर्मचारी रिया ने बदल दिए और उनके स्थान पर उसने अपने परिचित नजदीकी नौकरी पर रख लिए। सारे क्रेडिट कार्ड, बैंक खाते रिया व उसके परिजनों के कंट्रोल में थे। सुशांत को परिवार से बिल्कुल काट दिया गया। मेरे बेटे का पहले फोन नंबर nine three two four three nine eight zero seven nine था, जो कि दिसंबर में इन्होंने बंद करवा दिया ताकि Sushant Singh से बाकी लोग भी अपने आप अलग हो जाएं। इसकी जगह रिया ने अपनी नजदीकी सैमुअल मिरांडा की आईडी पर एक नया फोन नंबर nine eight two zero eight double zero three zero eight ले लिया, जिससे कभी-कभार सुशांत से बात हो जाती थी। कई बार सुशांत ने मुझे बतलाया कि ये लोग मुझे पागल खाने डालना चाहते हैं, मैं कुछ कर नहीं पा रहा हूं। इसके उपरांत Sushant Singh मेरी बेटियों से मिलने दिल्ली और हरियाणा आया। उसे आए दो दिन ही हुए थे तो रिया ने बार-बार फोन करके वापस मुंबई आने के लिए दबाव डाला। इस दबाव के कारण मेरा बेटा Sushant Singh मुंबई वापस चला गया। इसके बाद हमसे बातें और कम हो गईं और रिया व उसके परिजन एवं रिया के द्वारा लगाए गए कर्मचारियों द्वारा अपने हिसाब से Sushant Singh का उसके संपर्क को, उसके बैंक खातों को, उसके रकम को अपने हिसाब से व अपने फायदे के लिए पूरी तरह से इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। मेरा बेटा Sushant Singh फिल्म लाइन को छोड़कर केरल में ऑर्गेनिक खेती का व्यवसाय करना चाहता था, जो उसका दोस्त महेश उसके साथ कुर्ग जाने के लिए तैयार था। तब रिया ने इस बात का विरोध किया कि तुम कहीं पर नहीं जाओगे, अगर मेरी बातें नहीं मानोगे तो मैं मीडिया में तुम्हारी मेडिकल रिपोर्ट दे दूंगी और सबको बता दूंगी कि तुम पागल हो। जब रिया को लगा कि Sushant Singh उसकी इस बात को नहीं मान रहा है और उसका बैंक बैलेंस भी बहुत कम रह गया है, इस पर रिया ने सोचा कि अब Sushant Singh उसके किसी काम का नहीं रहा है। तो रिया, जो कि सुशांत के साथ रह रही थी, दिनांक आठ छह दो हज़ार बीस को Sushant Singh के घर से काफी सारा सामान, कैश, जेवरात, लैपटॉप, पासवर्ड, क्रेडिट कार्ड, उसके पिन नंबर, जिसमें सुशांत के अहम दस्तावेज, इलाज के सारे कागजात लेकर चली गई और मेरे बेटे Sushant Singh का फोन नंबर अपने फोन में ब्लॉक कर दिया।
इसके उपरांत Sushant Singh ने मेरी बेटी को फोन करके बतलाया कि रिया मुझे कहीं फंसा देगी, वो यहाँ से काफ़ी सामान लेकर चली गई है, वो मेरे को धमकी देकर गई है कि अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी तो मैं तुम्हारे सारे इलाज के कागजात मीडिया में ओपन कर दूंगी और कह दूंगी कि तुम पागल हो गए हो, तुम्हें आगे कोई काम नहीं मिलेगा और तुम बर्बाद हो जाओगे। इसके बाद दिनांक 8-9 जून को 2020 की रात को दिशा, जो कि रिया ने ही सुशांत के पास अस्थायी तौर पर सेक्रेटरी नियुक्त की थी, उसने आत्महत्या कर ली, जिसके कारण मीडिया में ये खबर चलने लगी, जिससे मेरे बेटे को बहुत घबराहट हो गई, जिसके चलते मेरे बेटे ने रिया से संपर्क करने की बहुत कोशिश की, लेकिन रिया ने मेरे बेटे का फ़ोन नंबर ब्लॉक कर रखा था, इसलिए उसका संपर्क नहीं हो पाया। मेरे बेटे को अंदर ही अंदर ये डर था कि कहीं रिया इस आत्महत्या के लिए मेरे बेटे को कहीं ना फंसा दे। इसके बाद मेरी बेटी सुशांत के पास गई तथा मेरे बेटे Sushant Singh के पास 3-4 दिनों तक रही और उसे काफ़ी समझाया तथा उसे हौसला दिया कि सब कुछ ठीक हो जाएगा, क्योंकि मेरी बेटी के बच्चे छोटे हैं। इस कारण वो 3-4 दिनों के बाद ही उसको समझा बुझाकर चली गई। लेकिन उसके जाने के 2 दिन के बाद मेरे बेटे सुशांत ने दिनांक 14/6/2020 को आत्महत्या कर ली। व इसके परिजन व इसके सहयोगी कर्मचारियों ने षड्यंत्र के तहत मिलकर मेरे बेटे के साथ धोखाधड़ी, बेईमानी की है तथा बंधक बनाकर दबाव से अपनी आर्थिक फायदे के लिए इस्तेमाल किया। वह मेरे बेटे को आत्महत्या करने के लिए मजबूर किया है। इसलिए उपरोक्त प्रकरण के चलते आपसे मेरा नम्र निवेदन है कि निम्न बिंदुओं के संबंध में इनके विरुद्ध मुकदमा दर्ज करके अनुशासन किया जाए, इनके विरुद्ध मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई की जाए। पहला पॉइंट, साल 2019 से पहले जब मेरे बेटे Sushant Singh को कोई भी दिमागी परेशानी नहीं थी, तो रिया के संपर्क में आने के बाद अचानक क्या हुआ कि Sushant Singh को दिमागी रूप से एकदम परेशानी हो गई, इसकी जांच की जाए। नंबर 2, यदि इस दौरान वो मानसिक रूप से परेशान था या उसका कोई दिमागी इलाज चल रहा था तो इस संबंध में हमसे लिखित या मौखिक अनुमति क्यों नहीं ली गई, क्योंकि जब कोई व्यक्ति मानसिक रूप से बीमार होता है उसके परिवार के ही पास होते हैं, इसकी जांच की जाए। तीसरा पॉइंट, इस दौरान जिन जिन डॉक्टरों ने रिया के कहने पर मेरे बेटे Sushant Singh का इलाज किया है, मुझे लगता है कि ये डॉक्टर भी रिया के साथ इस सारे षड्यंत्र में शामिल थे। इस बात की जांच होनी चाहिए कि उन्होंने क्या-क्या इलाज किया तथा कौन-कौन सी दवाइयां मेरे बेटे को दी। चौथा पॉइंट, जब रिया को पता था कि मेरे बेटे की मानसिक हालत नाजुक चल रही है तो इस स्थिति में उसका ठीक तरीके से इलाज ना करवाना और उसके इलाज के सारे कागजात अपने साथ ले जाना और मेरे बेटे को उस नाजुक हालात में अकेला छोड़ देना और उससे हर तरह के संपर्क तोड़ लेना, जिसके कारण मेरे बेटे ने आत्महत्या कर ली, तो उसकी मौत के जिम्मेदार रिया और इसके परिजन एवं सहयोगी ही हैं, इसकी जांच की जाए। पांचवा पॉइंट, मैंने पुत्र के एक बैंक खाता की स्टेटमेंट से पता लगा कि पिछले एक साल में लगभग 17 करोड़ रुपए मेरे बेटे के इस खाते नंबर एक शून्य एक एक नौ सात दो पाँच नौ एक कोटक महिंद्रा में रहा था। इस खाता से इस दौरान करीब पंद्रह करोड़ रुपए निकला है। इस खाता से पैसा ऐसे खातों में ट्रांसफर हुआ है जिनसे मेरे बेटे का कोई लेना देना नहीं था। मेरे बेटे के सभी खातों की जांच की जाए और इन बैंक खातों अथवा क्रेडिट कार्ड से कितना पैसा रिया ने अपने परिजनों एवं सहयोगियों के साथ धोखेबाजी एवं षड्यंत्र से ठगा है। छठा पॉइंट, इस प्रकरण से पहले Sushant Singh का अभिनय जगत में पूरा नाम था, तो ऐसे क्या कारण रहे कि रिया के आने के बाद Sushant Singh की फिल्में एकदम से कम हो गईं, इसकी जांच की जाए। सातवां पॉइंट, मेरा बेटा सुशांत ऑर्गेनिक खेती के व्यवसाय के लिए कुर्ग केरला अपने दोस्त महेश के साथ जाना चाहता था, जिसके लिए वो जमीन तलाश रहे थे। जब रिया को इस बात का पता चला तो उसने इस बात का विरोध किया, सुशांत को धमकी दी कि मैं तुम्हारे इलाज के सारे पेपर मीडिया में हाईलाइट कर दूंगी और अपने अच्छे रसूख के चलते तुम्हारा सब कुछ बर्बाद कर दूंगी। लेकिन जब सुशांत ने उसकी इस बात को नहीं माना, विरोध किया, तो रिया ने तो रिया को लगा कि Sushant Singh अब उसके किसी काम का नहीं रहा है। तो रिया वहां से लैपटॉप, कैश, जेवर, क्रेडिट कार्ड, इलाज के दस्तावेज, पिन नंबर, पासवर्ड तथा साथ लेकर चली गई। इस प्रकरण की भी जांच की जाए। मैंने अपने घर पटना बिहार में रहते हुए बहुत बार अपने बेटे सुशांत से बात करने की कोशिश की, लेकिन रिया व इसके परिजन व सहयोगियों ने हमेशा मेरी सारी कोशिशों को नाकाम कर दिया और ना ही उसे मेरे पास पटना में आने दिया। मैं बुजुर्ग आदमी हूं, मेरी उम्र चौहत्तर साल है। मैं अपने बेटे के निधन के चलते शोक में हूं। करीब 40 दिन गुजर चुके हैं, लेकिन मुंबई पुलिस मुख्य आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई न करके जिन लोगों की इस प्रकरण में कम भूमिका रही है उनके ऊपर जांच किए जा रही है और आज तक किसी के विरुद्ध कोई भी अभियोग दर्ज नहीं किया है। मुझे पूरा पूरा यकीन है कि यदि उपरोक्त तथ्यों के आधार पर मुकदमा दर्ज करके जांच की गई तो सच्चाई सबके सामने आ जाएगी और उपरोक्त धोखेबाज एवं षड्यंत्रकारी गिरोह का पर्दाफाश हो सकेगा और पूरी दुनिया ये जान सकेगी कि उनका प्रिय अभिनेता किस षड्यंत्र का शिकार हुआ है, इसके कारण उनका प्रिय अभिनेता उनसे दूर हुआ। आपसे निवेदन है कि आप उपरोक्त सभी के खिलाफ अभियोग धारा 306, 342, 380, 406, 420, 506, 120 बी और मेंटल हेल्थ केयर एक्ट के तहत दर्ज कर एक एसआईटी गठित करके इन सबके खिलाफ सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई की जाए। कृष्ण किशोर सिंह, निवासी Usha Singh house, road number 6, Rajiv Nagar, Patna, Bihar.
तो ये वो कहानी है दोस्तों जो सुशांत के परिवार ने बताई है। आपका इस पर क्या रिएक्शन है नीचे कमेंट सेक्शन में हमें जरूर लिखकर बताएं। इस वीडियो को यहां तक देखने के लिए आपका धन्यवाद। नमस्कार।